मीटर का फैब्रिक। तो सबसे पहले फैब्रिक को दो भाग में, इस चार भाग में फोल्ड कर लीजिए, दो साइड खुली होगी और एक साइड बंद होगी। उसके बाद हम यहाँ पे लेंगे मेजरमेंट। तो मेजरमेंट के लिए सबसे पहले मैं बता दूँ, हम मैं यहाँ पर बेल्ट के लिए कुछ अलग से नहीं ले रही हूँ, बल्कि जो बेल्ट का पोर्शन रहेगा वो ऊपर से मैं तीन इंच का इस तरीके से मार्क कर लूँगी और ये वहाँ पे फोल्ड हो जाएगा, तो बेल्ट हम अलग से नहीं लगाएंगे। उसके बाद जो आपकी वेस्ट होगी वो उसका वन फोर्थ लेने के बाद उसमें प्लस वन कर लीजिए और वहाँ पर एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर दी। फिर उसके नीचे से मेरा जो क्रॉश है वो बारह है, पर मैं दो इंच एक्स्ट्रा ले रही हूँ जो कि चौदह हो जाएगा। उसके आउटर पोर्शन से आप दो इंच का एक लाइन ड्रॉ कर लीजिए और ऊपर से स्लांट वे में होते हुए आप एक क्रॉस लाइन ड्रॉ कर लीजिए। इस तरीके से हमें क्रॉस लाइन को ड्रॉ करना होता है। उसके बाद उसके अंदर एक कर्व शेप दे दीजिए इस तरीके से। उसके बाद जो मैं यहाँ पे लेंथ रखूँगी, ये double layer Gharara है जो रेडी थर्टी सिक्स चाहिए, बट मैं यहाँ पे अभी ट्वेंटी सिक्स ले, सिक्स ले रही हूँ क्योंकि नीचे मेरा दस लेयर का रफल रहेगा। उसके बाद मेरा जहाँ पे वो ट्वेंटी सिक्स का पोर्शन लेग का पार्ट है उसके एरिया का मैं मेजरमेंट लेकर उसका वन फोर्थ भाग वहाँ पर एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर दूँगी। मेरे केस में छः था, आप अपने हिसाब से वहाँ पर मेजरमेंट ले सकते हैं, वहाँ पर एक स्ट्रेट लाइन दे दीजिए और उस स्ट्रेट लाइन से क्रॉस एरिया के पार्ट से एक स्लांट लाइन ड्रॉ कर दीजिए। तो ये रहा सारा मार्किंग्स। कुछ इस तरीके से आपको अपने upper part of the pant को का मार्किंग लेना होता है। ये बहुत ज़्यादा इजी होता है, बस सिंपली आपको जहाँ पे आपका वो ट्वेंटी सिक्स या ट्वेंटी एट जो भी आपका मेजरमेंट है, जहाँ पे वो पोर्शन ख़त्म होगा उस पैर के हिस्से को आप वहाँ पर मेजर करके वहाँ के एक फोर्थ का भाग ले लीजिए। उसके बाद इस तरीके से स्लांट लाइन ड्रॉ कर दीजिए। अब क्या करना होगा, अब हमें करना होगा ये कि हम सारी मार्किंग एरियाज़ को कट कर देंगे। बेल्ट के पोर्शन को नहीं कट करेंगे क्योंकि हम उसी में ही बेल्ट का पोर्शन को ज्वाइन कर लेंगे। अब इसके बाद आप देख सकते हैं मैं कट कर रही हूँ। सो यहाँ मेरी सारी कटिंग हो गई है। कटिंग होने के बाद हम इसे ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद जो हमारे कुछ इस तरीके का फैब्रिक रिसीव होगा। अब जो क्रॉच एरिया का पोर्शन है वहाँ पर हमें सिलाई मशीन के हेल्प से उसे स्टिच कर देना होगा। रॉन्ग साइड फैब्रिक को प्लेस करेंगे और क्रॉच एरिया के पार्ट को स्टिच कर देंगे। तो यहाँ आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे स्टिच कर दिया है। तो ये से stitching हो जाने के बाद अब हमें क्या करना होगा, सिलाई को जो है वो बीच में लानी होगी। कि सिलाई को क्रॉश एरिया की सिलाई को बीच में लानी होगी। तो यहाँ पे stitching हो गई है। अब क्रॉश एरिया की दोनों सिलाई को इस तरीके से पकड़ के हम मिडल में ले आएंगे।
कुछ इस तरीके से वो फिर दो जो दोनों जो लेग है वो अपार्ट हो जाएगा। अब हमें यहाँ पे बेल्ट की तरफ के पोर्शन को फोल्ड करना होगा। तो बेल्ट की तरफ के पोर्शन को फोल्ड करने के लिए सबसे पहले आधा इंच, फिर एक इंच अंदर की तरफ फैब्रिक को फोल्ड कर लीजिए और गोल घुमाते हुए सारी एरियाज को स्टिच कर लीजिए। बस एक इंच का पोर्शन छोड़ दीजिए जिसके थ्रू हम इलास्टिक पास करेंगे। इस तरीके से आप सिल दीजिए। एक इंच का पोर्शन छोड़ना है जिसके थ्रू आपको इलास्टिक पास करनी होती है। यहाँ आप देख सकते हैं मैंने इसे स्टिच कर लिया है और stitching हो जाने के बाद अभी हमें इसके अंदर इलास्टिक पास करनी होगी। बट इलास्टिक पास करने के लिए मैंने यहाँ पर एक इंच का भाग जो है वो खोल दिया था, जैसे मैंने आपको पहले ही बताया। अब इलास्टिक पास करने के लिए किसी इंस्ट्रूमेंट की ज़रूरत होगी, चाहे आप बड़ी सेफ्टी पिन यूज़ कर सकते हैं या बड़ी सी सुई आती है वो यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने बड़ी सुई जो गद्दा वगैरह सीने के लिए यूज़ आती है, जिसे हम सुइया कहते हैं, उसे मैं यूज़ करूँगी। उसके होल के अंदर मैं इलास्टिक को इंसर्ट करके गोल घुमाते हुए हर जगह इलास्टिक को ऐड कर दूंगी। बहुत ही इजी होता है इलास्टिक ऐड करना। बस अपनी इलास्टिक को मेजर कर लीजिए कितनी इंच की आपकी इलास्टिक है, उस हिसाब से आप बेल्ट एरिया को फोल्ड कर दीजिए। कभी-कभी इलास्टिक चौड़ी हो जाती है और फोल्डिंग पार्ट में नहीं इंसर्ट होती है। तो यहाँ आप देख सकते हैं मैं इलास्टिक को इंसर्ट कर रही हूँ। इंसर्ट करने के बाद जो इलास्टिक बाहर आएगी उसे आप यहाँ पे सिल दीजिए और सिलने के बाद जो पोर्शन एक इंच आपने इलास्टिक डालने के लिए छोड़ दिया था उसे भी अंदर पुश करते हुए वहाँ के पार्ट को भी स्टिच कर देना होगा। तो ये सारा काम हो जाने के बाद बेल्ट का पूरा काम हो चुका है और बेल्ट यहाँ पे रेडी हो चुका है। अब हमें नीचे की तरफ रफल ऐड करना होगा। तो नीचे की तरफ रफल ऐड करने के लिए मैं वहाँ के पोर्शन को सबसे पहले मेजर कर लूँगी कि हमें कहाँ कितना रफल ऐड करना है। तो यहाँ पे मैं आठ इंच के ऊपर एक रफल ऐड करूँगी और उसके नीचे वापस से दो इंच पे मैं एक रफल ऐड करूँगी। तो इस तरीके से मैं मेजर टेप से सबसे पहले मार्क करके वहाँ पर एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर लूँगी और उस स्ट्रेट लाइन के हिसाब से मैं अपने रफल कट करने के बाद वहाँ पर लगा लूँगी। तो यहाँ पे मैं स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर रही हूँ और उसके बाद दो इंच पे भी मैं एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर लूँगी। बस इतना ध्यान देना है कि जो ऊपर वाला रफल होगा वो नीचे वाले रफल पे इस तरीके से फ्लो करे कि उसकी प्लीट्स ना दिखाई दे, नीचे का थोड़ा पोर्शन दिखाई दे और बहुत ज़्यादा अच्छा लगे इस तरीके से। इसलिए मैंने दोनों जो लेयर है वो दस इंच का ही रखा है, ऊपर के पार्ट को छब्बीस इंच का रखा है। अब यहाँ पे मैं रफल कट कर रही हूँ तो सेम फैब्रिक मैंने यूज़ किया। आप चाहो तो प्लेन भी यूज़ कर सकते हो, कंट्रास्ट कलर का भी यूज़ कर सकते हो, पर यहाँ पे मैंने सेम वही फैब्रिक यूज़ किया जिससे मैंने ऊपर का पोर्शन क्रिएट किया था।
अब यहाँ पे 10 इंच का हमें पोर्शन बनाना है, कपड़ा कट करना है, बट कपड़ा कितना कट करना है, जितना आपका ऊपर की गुलाई है उससे एटलीस्ट तीन गुना ज़्यादा कट करना है, ताकि जो रफल है, जो प्लीट्स है, बहुत अच्छी है। और यहाँ पर मैं कट कर रही हूँ चार पार्ट्स, तो आप देख सकते हैं इधर चार पार्ट है। चार पार्ट इसीलिए क्योंकि दो पार्ट एक पैर में यूज़ होगा, दो पार्ट एक पैर में यूज़ होगा, क्योंकि हम यहाँ पर double layer क्रिएट कर रहे हैं। अब इसे लगाने के लिए सबसे पहले आप ऊपर का अपना पोर्शन ले लीजिए और जहाँ पे आपने लाइन ड्रॉ किया था वहाँ पर इसे रखकर जो नीचे की लेयर होगी वो आप नीचे की तरफ ही रख दीजिए, बट ऊपर की लेयर जो होगी उसे ऊपर रखकर प्लीट्स देना होगा। अभी आप आगे देखेंगे कि मैं किस तरीके से आपको बताती हूँ। इस तरीके से मैंने मेजर कर लिया है। उसके बाद मैं यहाँ पर जो है वो जो प्लीट्स है वो लगा लूँगी। बहुत इंपॉर्टेंट होता है मेजर करके लगाने के लिए, ताकि जो रफल है वो बहुत अच्छे से लग जाए और लगने के बाद बहुत नीट लगे। कभी-कभी बहुत क्लमजी हो जाती है और वो उतनी नीट नहीं लगती है। तो इस तरीके से छोटी-छोटी प्लीट्स दीजिए। छोटे-छोटे प्लीट्स देने से बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगता है और बहुत अच्छा लगता है। तो इस तरीके से आप प्लीट्स दे दीजिए। अब ऊपर की तरफ भी इस तरीके से लाइन ड्रॉ कर लीजिए और जो ऊपर का रफल होगा उसे ऊपर से रखिए, ताकि जब वो नीचे फुल हो तो उसकी सिलाई ना दिखे। और नीचे के रफल को तो आप ऐसे भी लगा देंगे तो उसके अंदर ढका रहेगा तो सिलाई नहीं दिखेगी। तो इस तरीके से ऊपर से रखकर आपको सिलाई देनी होगी और जब आप नीचे टर्न करेंगे तो कुछ इस तरीके का लगेगा। तो दोनों ही रफल आपको इसी तरीके से लगाना है, दोनों ही पैर पे, दोनों ही जो लेग का पार्ट है उसे इसी तरीके से आपको रफल को ऐड कर लेना होगा। तो यहाँ आप देख सकते हैं मैंने रफल ऐड कर लिया है और दोनों ही लेग्स में बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है। आप देख सकते हैं दोनों ही रफल ऐड हो चुके हैं। बहुत नीचे थोड़ा कपड़ा दिख रहा है, ऊपर बड़ा कपड़ा दिख रहा है, तो आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा अच्छा लग रहा है। अब हमें सीना होगा हमारा क्रॉच का पार्ट। तो क्रॉच के पार्ट के लिए फैब्रिक को रॉन्ग साइड टर्न करेंगे, उसके बाद हम क्रॉच को सिलेंगे। तो यहाँ मैं फैब्रिक को रॉन्ग, अपने पैंट को रॉन्ग साइड टर्न कर लूँगी और क्रॉच एरिया को सिल लूँगी। बट क्रॉच एरिया को सिलने के लिए हमारा जो सेकंड ऊपर का जो लेयर है उसके कपड़े को अंदर की तरफ पुश कीजिए, उसको आप अलग से स्टिच कीजिए ताकि वो एक अच्छा सा राउंड पोर्शन में आ जाए। और जो फर्स्ट लेयर तक, जो नीचे की लास्ट लेयर है, क्रॉच लेते हुए नीचे की लास्ट लेयर तक हमें स्टिच कर देना है। बट ऊपर की जो सेकेंड लेयर है उसको अंदर पुश कर लीजिए, उसे साथ में नहीं सीना है, उसे अलग से सीना है ताकि वो अच्छे से नहीं ऊपर की तरफ राउंड पोर्शन में पॉट हो जाए। इस तरीके से हमें इसे स्टिच कर देना है। जो सेकेंड पार्ट है उसे अंदर की तरफ पुश करना है। तो I hope आपको समझ में आए मैं किस तरीके की बात कर रही हूँ, ताकि वो एक अच्छा सा गोल दिखे।
तो वो बहुत अच्छा लगता है और ज़रा भी क्लमजी नहीं आता है। तो यहाँ मेरा स्टिच हो चुका है और ये मेरा Sharara Gharara का जो पैंट है वो पूरी तरीके से रेडी हो चुका है। बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है फ्रेंड्स, बहुत नीट, बहुत क्लीन तरीके से ये प्रिपेयर हुआ था। नीचे के जो रे रॉ एजेस होंगे रफल के, उसे आप चाहो तो सिलाई मशीन के हेल्प से आधा इंच फिर आधा इंच अंदर डाल के फोल्ड कर सकते हो, या फिर वहाँ पर कोई मोतियों की लेस ऐड कर सकते हो, गोटा पट्टी की लेस ऐड कर सकते हो। जो भी आपको करना है आप अपनी मर्ज़ी के हिसाब से वहाँ पे ऐड कर सकते हो। और इसे आप वेयर कर सकते हो शॉर्ट कुर्ती के साथ, peplum kurti के साथ, शॉर्ट अनारकली के साथ, बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। लॉन्ग स्लिट जो साइड स्लिट होती है कुर्ती, उसके साथ भी आप इसे वेयर कर सकते हो, उसमें भी बहुत ज़्यादा अच्छा।